प्रदेश कॉंगेश कमेटी ने कल मेटिंग बुराई थी पीची मेंबरों की तो काफी लंबेर से बाद में प्रदेश कॉंगेश के अंदर जो इलेक्न कमेटी होती है हमारी उनको बिल्कुल सबको अधिकार दिया गया तमाम लोग जिलों में गए और जाके फिर बेर लेके आए वो प्रदेश कॉंगेश के अधिशित सुंग दिया कल अधिशित ने सबको कहा इसके अलब आभी जाके आए जिलों में उसके अलब आभी तो कि आप 5 के मेंबर हैं जिन चीटों पर देना चाहें, आप अपना मत देना चाहें या सला जाना चाहें, आप आराम से डिली आकर दे सकते हैं, कमिटी के मिट्री गौरगोगाई जो चेर्मेन को दे सकते हैं, या अदेजिक ने कहा रात को नोबे तो मेरे पार बीज़ दो, तो मैं आपकी वो क्यों वहावनाफ पहुंचा दूगा इसके में चेर्मेर के पास में तो इस परद्ध रिज करके यह काम हो रहा है जो रिपोड आईये सर्वे, यह पीडबैक आये हैं, उसके आदा प्यॉरली उसके आदा पर टेकेट मेलेंगे, यह मैं कह सकते आपको. लेकिन सर एक बार एंटी इंकम्मेंसी का लगातार शाक्टर चल गए आपको लगता है कि अधिक देखी ज्यादा तो ज्यादा मेरी बाग कुछ तो बाद ज्यादा फेले गई है जब सगाय खिलाबे कोई लहर नहीं है नमबर एक कोई शिकाद किसी से नहीं है हम लोगों से और नमबर तीन डिब शिकाद मेरी करते हैं तो मेर के च्छित्र में तो जाएंगे और जाएंगे गए है या इसीदे के गए हैं उनकी रिपोर्ट आई है तो सर्वे कमनी वो सर्वे कर रही है हमरे फिद्वेक लेते हैं। उसके आजार पही मान दोकी हमेरे का नाम आता हम पे तो फिक कमेट्री और हम लोग क्या कर पाएंगे। हमें तो रहोज्द लोग करना पड़ेगा। तो डिपेंड करेगा टोटली क्या फीडबेक आता है उसकी उपर सामको मालू करेगा अधार पर ही टिकेट मिलेंगे सबको और इसकी निकमिटी उसी को प्राइड देगे सर्वे हुए है और सर्वे की रिपोर्ट के आधार पर ही अब टिकेट दिये जाएंगे विनेबिलिटी क्राइटेरिया होगा और विनेबिलिटी के आधार पर ही ये जीत तै होगी और यह जीत तब होगी जब जो सर्वे या जो विनेबिलिटी जताई गई है उस आधार पर मुखे मंत्री अशोग गैलोत दिल्ली पोहशने पर उन्होंने ये बयान दिया है और क्यूंकि आज स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक है टिकेट को लेकर चर्चा की जाएगी राजस्थान के गणित को लेकर चर्चा की जाएगी उमीदवारों को लेकर चर्चा की जाएगी और ये चर्चा बेहत एहम भी रहेगी और उस बैठक से पहले मुख्यमंत्री एशोग गैलोत ने कहा है उन्होंने कहा कि जो सर्वे हुए है उस आधार पर ही टिकेट मिलेगा उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया